जय हिंद, स्वागत है आप सभी का। देखिए, आप सभी के लिए नेवी में जो आपकी नई वैकेंसी है ट्रेडमैन के लिए, वो यहाँ पर आपके आउट हो चुकी है और ज़बरदस्त भर्ती ये आपके रहने वाली है, जिसमें बिल्कुल आपका ना के बराबर कंपटीशन रहेगा। यहाँ पर जो आपकी पूरी सिलेक्शन प्रोसेस है, जिसमें टोटल आपके तीन सौ बासठ पद रखे गए हैं, तो क्या आपकी पूरी जानकारी रहेगी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ। चलिए आपको सारी बातें बताते हैं। यह है आपकी भर्ती का कंप्लीट ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो सबसे पहले देखिएगा, ये जो आपकी वैकेंसी है वो headquarter Andaman and Nicobar command में आउट की गई हैं, जिसमें यहाँ पर जो पोस्ट आपकी रहेगी वो है ट्रेड्समैन मेट के लिए। सेकंड चीज़, यहाँ पर जो फॉर्म आपको अप्लाई करने हैं वो आपको ऑनलाइन तरीके से अप्लाई करने होंगे, यानी कि जो आपके फॉर्म हैं वो आपको ऑफलाइन तरीके से दिए हुए एड्रेस पर नहीं भेजने हैं, सिर्फ आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है, बस आपका फॉर्म का काम कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर जो आपका रिटन एग्जाम रहेगा ट्रेड्समैन मेट के लिए, वो सिर्फ आपका पोर्ट ब्लेयर में ही कंडक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका एग्जाम सेंटर है वो ध्यान से देख लीजिए, अगर वहाँ पर आप जा सकते हैं तभी फॉर्म को फिल कीजिएगा, अदरवाइज़ जो आपका टाइम है, जो पैसा है वो वेस्ट मत कीजिएगा। और अगर इतनी दूर आप एग्जाम देने जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपकी तैयारी होनी चाहिए, लक के आधार पर वहाँ पर एग्ज़ाम देने आप मत जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर आपका पैसा बहुत ज़्यादा लगता है, जो टाइम है वो भी आपका ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पर इसलिए जो कंपटीशन है वो आपका कम रहता है, क्योंकि वहाँ पर पहली बात तो जो फॉर्म वगैरह हैं वो ही कम अप्लाई होते हैं। दूसरी चीज़, जितने बच्चे फॉर्म अप्लाई करते हैं उन सभी बच्चों का एडमिट कार्ड वापस नहीं आता है। जिन बच्चों का एडमिट कार्ड आता है वो सभी बच्चे एग्जाम देने नहीं जाते हैं, और कुछ बच्चे ऐसे ज़रूर होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने लक, अपनी किस्मत को आजमाने के लिए, जिनके पास पैसे वगैरह एडजस्ट हो जाता है, वो एग्जाम देने के लिए चले जाते हैं। तो यहाँ पर आपका इन सभी कारणों की वजह से कंपटीशन आपका कम रहता है। तो फॉर्म यहाँ पर अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। यदि हम बात करें टोटल वैकेंसी के बारे में, तो देखिए यहाँ पर जो टोटल आपकी वैकेंसी रहेंगी वो है आपकी तीन सौ बासठ वैकेंसी, जिसमें से यहाँ पर अगर हम बात करें यूआर के लिए, तो जो आपकी यूआर में टोटल वैकेंसी है एक सौ उनतालीस प्लस में यहाँ पर एनएडी में बारह वैकेंसी हैं। फिर यहाँ पर ओबीसी की इक्यानवे प्लस में छः वैकेंसी, एससी कैटेगरी की पचास प्लस में तीन वैकेंसी, ST category की 25 प्लस में एक वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस की यहाँ पर 33 प्लस में दो वैकेंसी। तो टोटल इन सभी को मिलाकर प्लस में फिजिकल हैंडीकैप्ड और जो एक्स सर्विसमैन है इन सभी को मिलाकर यहाँ पर आपकी 338 प्लस में 24, तीन सौ बासठ जो आपकी वैकेंसी है वो यहाँ पर आपके रखी गई हैं। और यहाँ पर ये जो आपकी वैकेंसी रहेंगी वो लेवल वन के अनुसार रहने वाली हैं, यानी कि इनमें जो पे स्केल आपका रहेगा वो अट्ठारह हज़ार स्टार्टिंग है, जो कि छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपका रहने वाला है। और यहाँ पर जितने अलाउंस हैं वो भी आपको टाइम टू टाइम दिए जाएंगे। तो सैलरी यहाँ पर आपकी अच्छी खासी है, बस आपको मेहनत करनी है इस सैलरी को पाने के लिए। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पर जो आपकी एज है वो 18 से लेकर 25 साल रहने वाली है। यहाँ पर अगर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको दसवीं पास होना ज़रूरी है और दसवीं पास होने के साथ यहाँ पर जो आपकी आईटी है वो आपकी होना ज़रूरी है। और जो आपकी आईटी है वो भी ऐसा नहीं है कि चाहे किसी भी ट्रेड में हो, यहाँ पर आपको जो आईटी की लिस्ट है वो दी गई है और उस लिस्ट में अगर उन ट्रेड में से किसी भी एक ट्रेड में आपने आईटी कर रखी है तभी यहाँ पर आप एलिजिबल होंगे। वो ट्रेड कौन-कौन से हैं वो भी यहाँ पर चलिए आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा जो आपके एज में छूट रहेगी, एससी और एसटी कैटेगरी को पाँच साल, ओबीसी कैटेगरी को तीन साल, फिजिकल हैंडीकैप्ड को यहाँ पर दस साल। इसके बाद जो एक्स सर्विसमैन हैं, जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, इनको भी एज में छूट दी गई है, वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आपके क्रूशियल डेट क्या है एजुकेशन क्वालिफिकेशन की और आपकी एज लिमिट की। तो यहाँ पर जो क्रूशियल डेट यानी कि एज और एजुकेशन क्वालिफिकेशन कब तक आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, तो जो आपके फॉर्म को अप्लाई करने के लास्ट डेट है उस डेट तक आपकी एज काउंट की जाएगी और उस डेट तक जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी कि आपके टेंथ क्लास प्लस में जो आईटी है वो कंप्लीट होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कीजिएगा। यदि हम बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो आपका ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको अप्लाई करना है। ऑनलाइन फॉर्म के बाद यहाँ पर जो आपके एप्लीकेशंस हैं उनकी स्क्रीनिंग होगी, यानी कि आपने जो फॉर्म अप्लाई किया है वो सही है या फिर नहीं। अगर सभी बच्चों का फॉर्म सही पाया जाता है तो जितने टोटल फॉर्म आपके अप्लाई हुए हैं उसमें से टोटल वैकेंसी का 25 गुना, यानी कि एक वैकेंसी के लिए 25 जो कैंडिडेट हैं वो आपके शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। इसलिए आपको हमने कहा है कि इस भर्ती में जो कंपटीशन है वो बिल्कुल आपका कम रहता है। सबसे पहले तो वैकेंसी के जो 25 गुना कैंडिडेट हैं वही आपके शॉर्टलिस्ट किए जाते हैं, जिसमें से बहुत आपके ना के बराबर लगभग आप मैक्सिमम मानकर चलिएगा कि एक पोस्ट के लिए सिर्फ वहाँ पर पाँच से लेकर छः जो बच्चे हैं वही एग्जाम देने पहुँच आपके पाते हैं। ये बिल्कुल मैक्सिमम है, एक पोस्ट पर पाँच से छः बच्चों का कंपटीशन आपका रहता है, क्योंकि पच्चीस जो बच्चे हैं वो तो सिर्फ आपके शॉर्ट लिस्ट ही किए जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं तो जो आपकी प्रोसेस रहेगी वो है आपका रिटन एग्जामिनेशन, जिसमें टोटल ये आपके चार सब्जेक्ट आने वाले हैं। हर एक सब्जेक्ट से आपके 25 क्वेश्चन रहेंगे और एक जो क्वेश्चन है वो टोटल आपका एक नंबर का होगा, यानी कि टोटल आपके 100 क्वेश्चन रहेंगे। 100 नंबर का जो आपका एग्जाम है वो रहने वाला है और दो घंटे का जो आपका टाइम है वो आपको दिया जाएगा, जिसमें reasoning, English, numerical aptitude, quantitative ability यानी कि मैथ और जनरल अवेयरनेस, ये सभी टॉपिक से जो क्वेश्चन हैं वो आपसे पूछे जाएंगे। और यहाँ पर जो आपका एग्जाम होता है उसी के आधार पर जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो तैयार की जाती है। इसमें न तो कोई आपकी फिजिकल होती है और मेडिकल भी आप ना के बराबर ही मानकर चलिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो आपका मेडिकल होता है वो आपके डिस्ट्रिक्ट के सिविल हॉस्पिटल से आपको तैयार करवाना होता है। तो मेडिकल भी आपका बिल्कुल नॉर्मल होता है। जो रिटन एग्जाम है उसके जस्ट बाद यहाँ पर आपकी जो मेरिट लिस्ट है, टोटल वैकेंसी है, उतनी ही आपके बच्चों की लिस्ट आउट की जाती है। और यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। अगर आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट पाया जाता है तब वहाँ पर जो आपकी ज्वाइनिंग है वो आपको मिल जाती है। यदि हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, तो यहाँ पर जो आपकी स्टार्टिंग डेट है फॉर्म को फिल करने की 26 अगस्त 2023 सुबह के 10 बजे से, और यहाँ पर जो आपकी क्लोजिंग यानी कि लास्ट डेट रहेगी फॉर्म को फिल करने की वो है 25 सितंबर 2023 शाम के 5 बजे तक। तो यहाँ पर अगर आप इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं तो इन डेट को बिल्कुल आप याद रखिएगा, इन डेट में ही जो फॉर्म है वो आपको अप्लाई करना होगा। तो ये थी कंप्लीट जानकारी आपके नई भर्ती के बारे में। उम्मीद है कि यहाँ पर आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और सारी बातें बिल्कुल अच्छे से आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे आने वाले हर प्रकार के अपडेट के लिए आपके अपने चैनल Success Ek Jid को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जुड़े रहिएगा। जय हिंद।